बैंक निफ्टी और निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 45,762 पे, जो कि कल से लगभग फिर से 308 पॉइंट नीचे गिर के मार्केट बंद हुआ है। ये भले ही 308 पॉइंट दिख रहा है, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि ये मार्केट बहुत ज्यादा आज भी एक्सट्रीम वोलाटाइल था। कल का ये जो कैंडल, ये जो आप कैंडल देख रहे हैं कल का, अगर मैं कल की बात करूं तो कल का जो कैंडल है वो लगभग 1200 पॉइंट का है। मतलब कल की बात करता हूं, 47,200 से लेके मार्केट गिरा था 46,000 तक, ये 1200 पॉइंट की गिरावट थी। आज मार्केट वैसे भी गैप डाउन हुआ और फिर मार्केट में हमने पहले एक बुलिश ट्रेंड देखा, बहुत आसानी से मार्केट 46, 46,200 तक मार्केट पहुंचा, दोबारा फिर वहां से गिरावट आई। इन सब चीजों से आपको क्या लगता है कि मार्केट का दिशा और निर्देश क्या होना चाहिए? इसके लिए थोड़ा सा भी इतिहास को देखेंगे। मैंने आपको कल कहा था, मैंने सीधी सीधे शब्दों में कहा था कि मार्केट में गिरावट आएगी। साथ में मैंने कल एक बात आपको कही थी जो कि मार्केट अगर बड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो ज्यादातर मार्केट में शुरुआत में मार्केट बुलिश ट्रेंड करता है, बाद में अगर गिरावट, अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में फिर गिरावट आएगी। लेकिन जब बड़ी गैप डाउन, गैप डाउन अगर बड़ा होता है तो मार्केट में शुरुआती दौर में सुबह के समय में आपको मार्केट बुलिश नजर आएगा। आज भी मार्केट वही हुआ है, मार्केट गैप डाउन खुला, मार्केट बुलिश हुआ, लेकिन फाइनली 46,200 को वो क्रॉस नहीं कर पाया और वहां से मार्केट शानदार तरीके से गिरा। मैंने कल आपसे कहा था कि मार्केट ये जो, ये कल का क्लोज है, ये जो ब्लू कलर का लाइन देख रहे हैं ये कल का क्लोज का लाइन है, और मार्केट ये जुलाई महीने में, सितंबर महीने में, दिसंबर महीने में मार्केट यहां से, ये दो महीना अगर हम देखते हैं जुलाई और सितंबर, यहां से मार्केट जब पहुंचा था ऑल टाइम हाई था ये 46,000, मार्केट में गिरावट देखा। मार्केट सितंबर महीने में फिर से मार्केट में हमने गिरावट देखा। दिसंबर में रेजिस्टेंस को ब्रेक करता हुआ मार्केट ऊपर चला गया, कंसोलिडेट किया, दोबारा नीचे आया। और मैंने कल आपसे कहा था कि मार्केट दोबारा गिरने के कगार पे है। क्यों? क्योंकि मार्केट का देखिए कारण छोड़ दीजिए, मुझे कारण से, किस कारण से मार्केट गिर रहा है मुझे इससे लेना देना नहीं होता है, मुझे सिर्फ चार्ट से लेना देना होता है, मुझे सिर्फ कैंडल से लेना देना होता है। अगर इस कैंडल को देखेंगे तो ये सबसे पहले ये बेरिश कैंडल है, ऊपर से इतना बड़ा गैप डाउन, इसलिए मैंने कहा था कि मार्केट में अगले दिन भी पुट का साम्राज्य होगा, पुट ब्लास्ट करेगा, और आज वही हुआ। शुरुआत में तो मार्केट अच्छा खासा 700 पॉइंट मार्केट अप ट्रेंड किया और फिर से गिरावट आया। ये गिरावट होना बड़ा जरूरी था। दूसरी बात है कि मार्केट में ये जो जगह है ना, ये 46,000 का जो इलाका है, मार्केट फाइनली इसके नीचे ही क्लोज हुआ। इसका मतलब आप समझ रहे हैं, मैंने कल आपसे एक बात कहा था कि मार्केट अगर 45,800 के नीचे क्लोज हो या नीचे आ जाए तो मार्केट में गिरावट आएगी। वो तो मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे और सारी चीजें मैं और तफ्तीश से और डिटेल में बताऊंगा ही।
फिलहाल मार्केट में फिर से डाउन ट्रेंड आने के लिए मार्केट अभी तैयार हो रहा है, इसलिए बहुत ज्यादा कॉल के तरफ भरोसा मत करिएगा। थोड़ा सा इतिहास अगर देखेंगे आप तो देखिए, मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपको समझ में आए। देखिए ये जो एरिया है, ये एरिया पूरा सेलर्स के हाथों में था। मैं जुलाई महीने की बात कर रहा हूं, मार्केट में बड़ी गिरावट आई, ये ये 46,000 का इलाका है, ठीक है। फिर क्या होता है, मार्केट सितंबर महीने फिर से यहां तक पहुंचता है, फिर मार्केट में बड़ा गैप डाउन, बड़ा गैप डाउन और बड़ी बड़ी गिरावटें, ये हो गया। अगली बार क्या होता है, दिसंबर में मार्केट जैसे तैसे पहुंचता है। एक दिन आ, वो तीन राज्यों में बीजेपी की सरकार आई थी, कारण वो था बड़ा गैप गैप अप ओपन हुआ और मार्केट बुलिश ट्रेंड कर गया। गैप अप ओपन के साथ साथ मार्केट और ऊपर गया, 800 पॉइंट तो मार्केट गैप अप ओपन हुआ और उसके बाद फिर मार्केट और ऊपर जाता गया। उस दिन जैसी मार्केट इस लेवल को क्रॉस किया, मार्केट में ट्रेंड चेंज हो गया। मतलब मार्केट ने यहाँ पे सेलर्स का जो यहाँ पे एसएल था उसको हिट कर दिया और फिर मार्केट वहां से बुलिश हो गया। ये मेन कारण था। और आज अगर मैं कल की बात करूं तो मार्केट कल किस पायदान पे खड़ा था? मार्केट बिल्कुल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के पास था, लेकिन मैंने आपसे यह कहा था कि मार्केट में बुलिश ट्रेंड नहीं आएगा। मार्केट अगर किसी कारण से 45,800 के नीचे पहुंच जाता है, और मैंने आपसे यह भी कहा था कि 46,000 और 45,800 इस बीच में ये नो ट्रेड जोन होगा, 200 पॉइंट। यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे मार्केट दोनों को पीसेगा, और आज भी वही हुआ, मैं अभी थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। लेकिन फाइनली मार्केट ने आज 800 के नीचे क्लोज दिया है। ये बहुत जरूरी था मार्केट का आज 800 के नीचे क्लोज देना, क्योंकि यहाँ पे एसएल, ये आप मान के चलिए कि यहाँ पे सेलर्स के पास मार्केट का वर्चस्व है। अब इस चीज को चलिए अभी पूरी तरीके से डिटेल में समझते हैं कि आपको कल क्या करना चाहिए। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में मैं चले जाता हूं और अब देखिए ये कल का है, ये जो आप चार्ट देख रहे हैं ये कल का क्लोज है, ये जो है कल का क्लोज है यहाँ पे, और कल का लो भी यहीं पे लगा था 46,010 पे। आज क्या स्थिति हुई अब इसको समझिए, मार्केट ऊपर क्यों गया सबसे पहले ये देखिए। मार्केट खुलता कहाँ है? ऑलमोस्ट 46,500 के पास खुलता है, 46, माफ कीजिएगा 45,500। 500 बाय डिफॉल्ट अगर मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा तो ये सपोर्ट का काम करता है, अगर मार्केट नीचे से ऊपर जाता है तो रेजिस्टेंस का काम करता है। मार्केट खुला ही 45,500 के पास, यहाँ पे ऑलरेडी बायर्स पहले से मौजूद थे, इसलिए मार्केट में शुरुआत में जो तेज गति हमको नजर आई उसका मेन कारण था कि ये बाय डिफॉल्ट वाला एरिया था। ये सबसे पहले आपको समझना होगा कि कोई भी जो राउंड फिगर का जो आंकड़ा होता है, एक होता है 500, एक होता है हजार। हजार कौन सा? जो छियालीस हजार, पैंतालीस हजार, सैंतालीस हजार, अड़तालीस हजार, ये। और 500 कौन सा? जैसा फिलहाल मार्केट आया जाया था पैंतालीस हजार पांच सौ, छियालीस हजार पांच सौ। ये जो आंकड़े होते हैं ये रेजिस्टेंस भी होते हैं और सपोर्ट का भी काम करते हैं।
चूंकि मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है तो फिलहाल 45,500 ये सपोर्ट के तरह से काम किया और मार्केट वहीं से शुरू होने के वजह से मार्केट यहां से अप ट्रेंड कर गया। अब मैंने आपको कॉल लेने के लिए मना किया था, जिन लोगों ने नहीं लिया मुबारक हो, कम से कम आपको धीरे धीरे मार्केट की समझ आ रही है। फिर मार्केट में क्या होता है देखिए, मैंने कहा था कि मार्केट जैसे ही 800 के पास अगर पहुंचता है तो वहां से मार्केट टकरा के नीचे आएगा। क्यों? क्योंकि 800 के पास सेलर ज्यादा है। क्या हुआ, क्या हुआ ये देखिए, मैं आपको बताता हूं क्या हुआ। पहला कैंडल 15 मिनट का 800 के पास आया, दूसरा कैंडल मैंने आपसे कहा था नौ बज के पैंतालीस मिनट में ट्रेड लेने के लिए, तो दूसरा कैंडल में भी हमको रिजेक्शन मिला सेलर्स की तरफ से और उसके बाद फिर मार्केट यहाँ पे गिरा, लगभग लगभग साढ़े छह सौ, पांच सौ के पास, पांच सौ पचास के पास मार्केट आ गया था 800 से। तो यहाँ पे भी ढाई सौ, तीन सौ पॉइंट की गिरावट हमने पौने दस बजे से लेके दस बजे के दरमियान हमने ये गिरावट हमने देख लिया था। अब जिन लोगों को ट्रेड लेना आता है, जो लोग मेरे वीडियोस को लगातार मॉनिटर करके देखते हैं कि कब हमें ट्रेड लेना चाहिए, कब मार्केट का ट्रेंड बदलता है, तो उन लोगों ने आज पैसा कमाया। भले ही आ, आपने पूरे दिन भर ना बैठे होंगे, लेकिन मेरी बात मान के अगर आपने पौने दस बजे अगर ट्रेड लिया होगा तो आपके पास आज पैसा बना है, अच्छा खासा पैसा बना, क्योंकि मार्केट में गिरावट तेज थी, ये गिरावट तेज हुई थी। बाद में क्या होता है कि चूंकि मार्केट यहाँ पे बायर्स बहुत ज्यादा थे, इसलिए मार्केट यहाँ पे फिर से बुलिश हो गया और ये बुलिशनेस बिल्कुल मार्केट को 46,200 तक लेके गया। क्योंकि मार्केट में 46,000, 46,100, 200 ये ऑलरेडी सेलर्स का इलाका था, क्योंकि मार्केट नीचे से ट्रैवल करके ऊपर जा रहा है, इसलिए मार्केट में वापस सेलिंग आना अति आवश्यक था। दूसरी बात, 46,000 पे पहले से तो सेलर्स भरमार में बैठे हैं, कॉल राइटर्स, मार्केट ने टिकने दिया ही नहीं। यहाँ पे पहुंचा था, दो कैंडल ऊपर गिरा और लो के नीचे सीधा धड़ाम से आके पटक दिया मार्केट को। <coughs> माफ कीजिएगा, अगर आप ध्यान देंगे ना तो ये तीन कैंडल एक दो तीन, दो सौ से लेके सीधा मार्केट को 650 से 640 तक लाके छोड़ दिया। कुल मिला के ये लगभग 600 पॉइंट का मार्केट गिरावट हुआ सिर्फ 45 मिनट में। 45 मिनट्स में मार्केट 600 पॉइंट नीचे गिर गया आज। कब? 12 बजे के बाद से लेके सवा बारह, सवा बारह से एक बजे तक मार्केट 600 पॉइंट नीचे गिरा। इसका कारण वही है जिन लोगों को समझ में आता है कि कॉल राइटर ज्यादा कहाँ है और पुट राइटर्स कहाँ है। तो इसीलिए आपको बहुत ध्यान से मार्केट में रहना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में अभी एक फरवरी तक बड़े-बड़े कैंडल्स बनेंगे, मार्केट में वोलेटिलिटी आई भी बहुत ज्यादा बढ़ चुका होगा तब तक, और बड़े-बड़े आपको मूव्स मिलेंगे। याद रखिएगा, पूरे साल भर में जनवरी का महीना एक ऐसा महीना होता है, और खासकर 20 तारीख के बाद अगर देखा जाए तो 24 तारीख के बाद से जो आपके साल भर के अगर आप नुकसान भी कर रहे हैं तो उसको पूर्ति कर सकता है। मार्केट में इतनी ताकत होती है, बस बशर्ते आप मार्केट को कितना अच्छा समझते, आपका पैसा ज्यादा बनेगा।
अब देखिए आज इसके हाई को हम नोट कर लेते हैं। कल का लगभग मार्केट हाई और लो के बीच का जो पॉइंट था वो था लगभग 1200 पॉइंट का, लेकिन आज मार्केट ने इतना बड़ा काम तो नहीं किया, लेकिन उसके बावजूद भी अगर देखा जाए तो मार्केट आज 700 पॉइंट का मार्केट में आज ये हमने गेम देखा है। 700 पॉइंट मतलब 46,183 और नीचे 700 तो माफ कीजिएगा मैंने गलत बोला है, लगभग 700-800 के आसपास, और नीचे 45,446 का आज मार्केट ने लो लगाया है। तो ये कुल मिला के बहुत बड़ा एरिया है। उसके बावजूद भी जितना बड़ा एरिया हो, याद रखिएगा कि मार्केट किसी भी कारण से अगर इन दो पॉइंट के बीच में अगर खुलता है तो मार्केट में ज्यादा बड़े-बड़े आपको कैंडल्स नजर नहीं आएंगे। साथ में यहाँ पे आज तीसरा लाइन बनाना बेहद हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि आज पॉइंट बहुत बड़े हैं। ये तीन को समझिए, ऊपर हाई है, ठीक है, नीचे बीच वाला क्लोज है और नीचे वाला लो है। अब इन तीनों को समझने की कोशिश करिए। मार्केट का अगर गैप अप भी ओपन होता है और हाई और क्लोज के बीच में होता है तो ट्रेड मत करिएगा। दिख रहा है कि लगभग लगभग 300 पॉइंट का यहाँ पे गैप है, ट्रेड मत करिएगा। सीधी सीधी बात है, देखिए अगर हाई और क्लोज के बीच में खुलता है मार्केट, ट्रेड मत करिए। क्लोज और लो के बीच में खुलता है, ट्रेड मत करिए। फिर ट्रेड कब करना है, हाँ अब ये बात समझने की बात है। मार्केट अगर हाई खुलता है, धीरे धीरे हाई के पास पहुंचता है, पिछले दिन के हाई के पास, फिर वहां से अगर गिरावट आना शुरू होता है तब जाके आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा पिछले दिन के हाई और पिछले दिन के लो के बीच में बड़े मोमेंटम नहीं आएंगे, कैंडल्स बनेंगे, मार्केट चढ़ेगा, मार्केट गिरेगा, पर छोटे-छोटे कैंडल्स बनेंगे। तो मार्केट में बड़ा मूव कब आएगा? अब बड़े मूव का अगर इंतजार कर रहे हैं तो ऊपर 46,200 के ऊपर मार्केट अगर क्रॉस करके ऊपर जाता तो ही बाइंग बड़ी आएगी, उससे पहले बाइंग बड़ी नहीं आएगी, क्योंकि मार्केट में 46,200 के लेवल को रिजेक्ट कर दिया है आज। रिजेक्ट करने का मतलब समझते हैं? रिजेक्ट करने का मतलब है सेलर्स बहुत ज्यादा वहां पे आ चुके हैं, अभी यहाँ पे कॉल राइटर्स बहुत ज्यादा पोजीशन बना के बैठे हैं। तो जब तक इनका एसएल हिट नहीं होता, मार्केट में 46,200 को क्रॉस नहीं करता, मार्केट बुलिश ट्रेंड नहीं करेगा। नीचे की बात करते हैं, नीचे आज भी मैं अपने उस बात पे ही अड़ा हुआ हूं कि 45,800 के नीचे मार्केट आएगा तो आप बहुत आसानी से पुट पे काम कर सकते हैं। क्योंकि मार्केट का आज लो लगा था 45,446, तो इसके नीचे आएगा तो मार्केट और तेजी से गिरेगा। अगर मार्केट मान लीजिए कल लो के नीचे खुलता है और या फिर कहीं पे भी खुलता है और लो को ब्रेकडाउन देता है, तो फिर मार्केट में आपको कैसे काम करना है, वो आएगा आपका 45,450, दूसरा 45,350 और तीसरा 45,250। ये तीन टारगेट आपको मिल जाएगा। नीचे अगर मार्केट ऊपर से गिरता हुआ लो को ब्रेक करता हुआ नीचे आता है तो, अदरवाइज यहाँ पे ये सिनेरियो भी हो सकता है कि मार्केट कल और बड़ा गैप डाउन खुले और खुलने के बाद फिर धीरे धीरे ऊपर चला जाए लो के पास, ऐसा हो सकता है। कुल मिला के जितना हो सके फिलहाल आप कॉल को अवॉइड करिएगा, क्योंकि पुट में पैसा ज्यादा बनेगा। याद रखिएगा, बहुत बार होगा आपको दिख रहा है मार्केट चढ़ता जाएगा, लेकिन आप प्रीमियम चेक करने जाएंगे तो आपको प्रीमियम में तेजी नजर नहीं आएगी। मार्केट में जो ट्रेंड चलता है उसमें पैसा बहुत जल्दी बनता है। तो मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है। अब मार्केट जब जब मार्केट गिरने की कोशिश करेगा आपको पैसा वहां पे आपको ज्यादा बनता हुआ दिखेगा। तो मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है, धीरे धीरे लो के पास आता है और वहां से फिर गिरना शुरू होता है, तो आप पुट लेके काम कर सकते हैं, पैसा यहाँ पे ज्यादा अच्छा से बनेगा और ये तीनों के लिए ही जरूरी है। अब मार्केट अगर यहां से अगर ऊपर जाता है, हाई गैप अप खुलता है और पिछले दिन के हाई के पास पहुंचता है, तो यहां से <coughs> भी आपके पास अब पैसा अच्छा बनेगा। वो होगा आपका पहला छियालीस हजार तक आएगा, ये आपका पहला टारगेट हो जाएगा, फिर पैंतालीस हजार नौ सौ और दूसरा टारगेट आएगा पैंतालीस हजार आठ सौ। ये तीन टारगेट आपको बहुत अच्छा मिल जाएगा और वहां पे आके मार्केट कंसोलिडेट कर सकता है। क्यों? क्योंकि ये क्लोज के पास आ जाएगा और क्लोज के पास मार्केट जैसे पहुंचेगा यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा कंसोलिडेट इसलिए करेगा क्योंकि यहाँ पे भी आज पोजीशन बहुत ज्यादा बनाया गया है। तो पोजीशन जहां पे जितना ज्यादा पोजीशन बनेगा वहां पे उतना ज्यादा कंसोलिडेशन की मात्रा भी बढ़ जाएगी once it crosses the limit. आइए चलिए अब थोड़ा सा निफ्टी के बारे में बातचीत कर लेते हैं। आज निफ्टी ने अपना क्लोज दिया है 21,477 पे, जो कि कल से मार्केट में ये लगभग 109 पॉइंट नीचे आके आज मार्केट में बंद हुआ है। इसका मतलब ये है, देखिए मैंने आपसे कल कहा था कि बैंक निफ्टी और निफ्टी में बहुत ज्यादा अंतर है। निफ्टी जिस तरीके से काम कर रहा है और बैंक निफ्टी जिस तरीके से काम कर रहा है, दोनों अपने आप में अलग है। कल का कैंडल देखेंगे तो मार्केट बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के पास मार्केट आके रुका था, लेकिन साथ में मैंने ये भी बताया था कि मार्केट का जो एक स्पेशल राइट है, प्रिविलेज है, वो है मार्केट का गैप अप या गैप डाउन खुलना। तो इसलिए मार्केट आज खुला ही सपोर्ट के नीचे, ध्यान देंगे तो मार्केट खुला ही था सपोर्ट के नीचे, जिस कारण से मार्केट आज इस सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि मार्केट जैसे सपोर्ट के नीचे खुला तो यहाँ पे पुट राइटर्स, कॉल राइटर्स हावी हो गए और मार्केट को ज्यादा ऊपर जाने दिए नहीं। लेकिन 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 यहाँ पे पुट राइटर्स भी आज कम नहीं थे, कॉल राइटर्स की निस्बत आज पुट राइटर्स भी उतने ही ज्यादा सक्रिय थे। उसका कारण क्या था कि मार्केट में ये जो पूरा एरिया है ये पूरा बाइंग जोन वाला एरिया है, जिस कारण से मार्केट आज गिरा नहीं है। लेकिन ये मत समझिएगा कि मार्केट में अभी भी बहुत ज्यादा डाउन ट्रेंड आ गया है, नहीं, ऐसा नहीं होगा। हाँ, मार्केट जब तक कॉल की तरफ मैं बात तभी करूंगा जब अब मार्केट 21,600 के आंकड़े को जब तक पार नहीं करता है नीचे से लेकर ऊपर तक, तब तक मार्केट में बाइंग का ट्रेंड नहीं आएगा, क्योंकि यही सबसे बड़ा रोड़ा है, यही सबसे बड़ा एक हर्डल है मार्केट के लिए 21,600। एक बार ये क्रॉस हो जाए तो मार्केट में आपको बहुत आसानी से फिर एक बार बाइंग नजर आएगी। कल मैंने ये भी कहा था कि 21,500 के नीचे मार्केट में सेलर्स एक्टिव रहेंगे और आज वही हुआ। चलिए आपको मैं दिखा देता हूं थोड़ा सा 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कि मार्केट आज कैसे, आज मार्केट ने रिएक्ट किया, इस चीज को देखिए और समझिए। मार्केट आज शुरू कहां से होता है? मार्केट आज शुरू होता है लगभग, देखिए बैंक निफ्टी कैसे शुरू हुआ और निफ्टी, बहुत फर्क है। निफ्टी आज यहां से शुरू हुआ लगभग 500 के पास से, 500 के नीचे शुरू हुआ। मैंने आपसे क्या कहा था, मार्केट अगर 500 के नीचे शुरू होगा तो मार्केट में सेलिंग आएगी, और क्या होता है फाइनली, देखिए मार्केट में सेलिंग आई, लगभग मार्केट 21,300 तक नीचे चला गया था। ऑलमोस्ट देखेंगे तो निफ्टी में सुबह सुबह शुरुआत के 45 मिनट, 45 मिनट के अंदर मार्केट आपको 200 पॉइंट, निफ्टी में 200 पॉइंट कम नहीं होते हैं, बहुत बड़े होते हैं ये निफ्टी में 200 पॉइंट। मार्केट ने गिरावट आपको दे दी और पैसे आपके बन रहे थे। हाँ, जिन लोगों ने ध्यान मेरी बातों का नहीं दिया होगा शायद उनका पैसा नहीं बना, लेकिन जिन लोगों ने दिया उनका पैसा जरूर बना। दूसरी बात, आज एक्सपायरी भी था तो पैसे कमाने के आज बहुत शानदार आपके पास मौका था निफ्टी में। खैर, उसके बाद 300 के पास जब मार्केट आया 21,300, वहां से मार्केट फिर बुलिश हो गया। लेकिन अब ये जो पहले, अब इसको मैं थोड़ा इसका रंग जरूर बदलना चाहूंगा क्योंकि इसका रंग नहीं बदलेंगे तो फिर ये गलत हो जाएगा। अब ये सपोर्ट नहीं रहा, अब तो ये रेजिस्टेंस बन गया क्योंकि मार्केट नीचे चला आया है। अब मार्केट जैसे ही सेलर्स के इलाके में गया, सस्टेन कर पाया क्या? नहीं, मार्केट यहाँ पे सेलर्स के इलाके के नीचे ही रहा क्योंकि यहाँ पे कॉल राइटर्स कसीर तादाद में है। अब बात करते हैं कि मार्केट में अगर कल फिर से फ्लैट अगर ओपन होता है फिर भी आपको सेल करके ही चलना है, कॉल की तरफ मत सोचिएगा। कॉल कब सोचना है, मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है, धीरे धीरे करके अगर 21,600 को पार करता है तभी कॉल के बारे में सोचेंगे, अदरवाइज हम कॉल के बारे में नहीं सोचेंगे। हाँ, दोबारा सोचा जा सकता है, लेकिन अगर फ्लैट ओपन होता है तो पहला आपका रहेगा 21,450 पहला, दूसरा 21,400 और तीसरा होगा 21,350। बस ये आपका शुरुआत का टारगेट होगा पुट साइड की तरफ। लेकिन मार्केट अगर इसके बीच में कहीं खुलता है और फिर 300 के पास चला जाता है, ये जो मार्केट का जहां पे मार्केट ने अपना लो लगाया था आज का, यहां से मार्केट दोबारा एक बार आपको बुलिशनेस दिखा सकता है। हाँ, लेकिन इसके नीचे अगर मार्केट आ जाए आपको तब जाके पुट लेना है। मैं आपको दोबारा बोलता हूं, मार्केट अगर ये जो आज का लो लगा है और आज का हाई है बीच में कहीं पे भी खुलता है, ट्रेड मत करिएगा, छोड़ दीजिएगा, ये नो ट्रेड जोन होगा। या तो आप मार्केट को आज के इस लेवल तक जाने दो, आज का जो हाई है उसके बाद आप पुट ले, या मार्केट का जो लो लगा था उसके बाद आप कॉल ले, तभी आपका पैसा बनेगा। बस इन छोटी-छोटी बातों को थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, आपका पैसा ज्यादा अच्छे से बनने लगेगा। क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज हमको समझ में आता है, वो है कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स का जो इलाका है। अकबर एक बार अगर मार्केट इसको क्रॉस करता है तो हमें पैसा ज्यादा अच्छे से बनाने को मौका मिलता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।